सेल्स एंड इनवॉइसेस और बिलिंग सेक्शन पे जाने से पहले हम डिस्कस कर लेते हैं UK VAT के बारे में। हम बात करेंगे कि VAT क्या होता है, VAT कलेक्ट कौन करता है, VAT के कितने रेट्स जो हैं वो होते हैं, एक बिजनेस के लिए कब जरूरी है कि वो अपने आप को VAT रजिस्टर्ड करवा ले, VAT रजिस्ट्रेशन के एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस जो हैं वो क्या हैं, और एंड में zero rated versus exempt VAT के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं VAT की। VAT stands for valueaddedtax. ये एक कंज्यूमर और इनडायरेक्ट टैक्स होता है जो कि एंड यूजर पे करते हैं जब भी वो कोई प्रोडक्ट एंड सर्विसेज जो है वो बाय करते हैं। इन एंड यूजर से जो लोग टैक्स लेते हैं उसमें limited liability company, sole traders, partnerships और लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप्स होती हैं जो कि VAT रजिस्टर्ड होती हैं। ये कंपनीज जो हैं ये गवर्नमेंट के बिहाफ पे एज अ टैक्स कलेक्टर काम करती हैं और ये एंड यूजर से टैक्स कलेक्ट करती हैं और बाद में गवर्नमेंट को जो है वो सबमिट करवा देती हैं। यूके में HMRC एक इंस्टीट्यूट है जो कि इस टैक्स को जो है वो कलेक्ट करता है रजिस्टर्ड VAT बिजनेसेस से। अब हम इसको एक एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप एक सोल ट्रेडर के पास गए हैं एक चेयर परचेज करने के लिए और आपने वो चेयर उससे 120 पाउंड की परचेज की है। अब जो सोल ट्रेडर है उसने ये जो चेयर आपको सेल की है उसके अंदर 100 उसकी सेल प्राइस है और 20 पाउंड्स जो है उसके अंदर VAT शामिल है। अब सोल ट्रेडर क्या काम करेगा, जो ये 20 पाउंड्स होंगे ये HMRC को जमा करवा देगा जब वो अपना VAT फाइल करेगा। अब हम बात करते हैं कि यूके में VAT के कितने रेट्स होते हैं। ये आपको सामने स्क्रीन के ऊपर एक टेबल नजर आ रहा है। सबसे पहले आपका जो रेट होता है वो 20% होता है जो कि मोस्ट गुड्स एंड सर्विसेज के ऊपर जो है वो अप्लाई होता है। उसके बाद आपका रिड्यूस्ड रेट आ जाता है जो कि 5% है, जो कि फ्यूल एंड पावर के ऊपर जो है वो अप्लाई होता है और कोविड नाइन्टीन की वजह से हॉस्पिटैलिटी सेक्टर्स के ऊपर भी जो है ये अप्लाई हो रहा है आजकल। उसके बाद आपका आ जाता है Zero Rated फूड, बुक्स और चिल्ड्रंस क्लोथिंग के ऊपर जो VAT होता है वो 0% होता है अनलेस कोई लग्जरी फूड आइटम जो है वो ना हो। उसके बाद हम आ जाते हैं एग्जेम्प्ट गुड्स के ऊपर। एग्जेम्प्ट गुड्स जो होते हैं वो टैक्सेबल नहीं होते और ये टैक्स स्कोप से जो है वो बाहर होते हैं। इसके अंदर आपकी इंश्योरेंस और एजुकेशन जो है वो आ जाती है। अभी आगे चल के हम Zero Rated और Exempt के बारे में जो है वो डिफरेंस देखेंगे कि जीरो रेट और Exempt के अंदर जो है वो क्या डिफरेंस है। अब हम बात करते हैं कि एक कंपनी के लिए कब ज़रूरी हो जाता है कि वो अपने आप को VAT रजिस्टर्ड करवाए। यूके के केस के अंदर एक थ्रेशोल्ड है, जब तक आपका टर्नओवर 85,000 पाउंड्स ना हो 12 मंथ रोलिंग पीरियड के अंदर, तब तक आप लायबल नहीं है कि आप अपने आप को VAT रजिस्टर्ड जो है वो करवाएं।
अब हम इस Example के ज़रिए जो है वो देखते हैं कि 12 मंथ रोलिंग पीरियड से जो है वो क्या मुराद है। फॉर Example एक कंपनी है, उसने अपना बिजनेस जो है वो जनवरी 2020 को स्टार्ट किया है और दिसंबर 2020 को उस कंपनी का जो टोटल टर्नओवर है वो 79,000 पाउंड्स है। इसका मतलब है कि अभी 12 मंथ्स में कंपनी ने 79,000 पाउंड्स किए हैं, तो वो अभी लायबल नहीं है कि वो अपने आप को VAT रजिस्टर्ड करवाए। फॉर Example अब जनवरी 2021 ख़त्म हो गया है और जनवरी 2021 के अंदर जो है उसकी सेल जो है वो 7000 पाउंड्स है। तो इस केस के अंदर जो हमारा सबसे लास्ट मंथ होगा जनवरी 2020, उसको हम यहाँ पर इग्नोर कर देंगे और अब फरवरी 2020 से लेके जनवरी 2021 तक अपनी सेल को जो है वो काउंट करेंगे। तो इस केस के अंदर जो टर्नओवर है वो 82,000 जो है वो बनता है। अभी भी ये बिजनेस जो है वो लायबल नहीं है कि ये VAT रजिस्टर्ड हो। अब उसके बाद एक और मंथ गुजर गया है फरवरी 2021, तो इस केस के अंदर आप देखें जो आपका इससे पिछला महीना होगा फरवरी 2020 वो भी निकल जाएगा और मार्च 2020 से फरवरी 2020 तक ऑनवर्ड्स ये जो 12 मंथ है अब इनका टर्नओवर देखा जाएगा और अब ये टर्नओवर जो है वो 85,500 पाउंड्स जो है वो हो चुका है। इसका मतलब है कि अब ये बिजनेस जो है वो लायबल है कि ये अपने आप को VAT रजिस्टर्ड करवाए और इसके लिए इसके पास 30 डेज का जो है वो टाइम है। विद इन 30 डेज इसको अपने बिजनेस को जो है वो रजिस्टर्ड करवाना होगा। अगर ये नहीं करवाएगा तो इसके ऊपर पेनल्टी भी लग सकती है। तो ये कंडीशन थी कि हमने अपने बिजनेस को कब VAT रजिस्टर्ड करवाना है। अब हम देखते हैं कि अगर फॉर Example हमारा बिजनेस जो है अभी तक 85,000 के थ्रेशोल्ड के ऊपर नहीं पहुंचा तो क्या उससे पहले भी हम अपने बिजनेस को VAT रजिस्टर्ड करवा सकते हैं? तो इसका जवाब है हाँ, हम अपने बिजनेस को 85,000 थ्रेशोल्ड पहुंचने से पहले भी VAT रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। अब यहाँ पर एक सवाल माइंड में ये आता है कि अगर आप अपने बिजनेस को पहले ही रजिस्टर्ड करवा लेंगे तो आपको HMRC को टैक्स जो है वो पे करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम एक Example लेते हैं और उस Example के जरिए देखते हैं कि VAT रजिस्टर्ड करवाने के अगर आप थ्रेशोल्ड पे नहीं पहुंचे और उससे पहले ही अपने बिजनेस को अगर आप रजिस्टर्ड करवा लेते हैं तो उसके क्या एडवांटेजेस हैं और क्या डिसएडवांटेजेस हैं। अब हम यहाँ पर सबसे पहले Example लेते हैं कि हमारे बिजनेस का जो टर्नओवर है वो 85,000 पाउंड से कम है 12 मंथ रोलिंग पीरियड के अंदर और हमने अभी तक अपने बिजनेस को जो है वो रजिस्टर भी नहीं करवाया है। फॉर Example आपका बिजनेस है और आप चेयर्स बेचते हैं, आपने एक सप्लायर से जो है वो चेयर्स परचेज की हैं और उन चेयर की जो कॉस्ट है वो है 50 पाउंड और वो जो सप्लायर है जिससे आपने चेयर परचेज की है वो सप्लायर VAT रजिस्टर्ड पर्सन है और उसने जो आपको इनवॉइस दी है उसके अंदर इनवॉइस के अंदर 50 पाउंड जो है वो उसकी कॉस्ट प्राइस है और 10 पाउंड जो है वो VAT है और वो चेयर आपको टोटल मिली है 60 पाउंड्स की।
अब आपने आगे वो चेयर जो है वो सेल कर दी 100 पाउंड के ऊपर, क्योंकि अभी आप VAT रजिस्टर्ड बिजनेस नहीं है इसलिए आप इस इनवॉइस के ऊपर VAT चार्ज नहीं कर सकते। तो अब आपकी जो प्रॉफिट होगा वो आपका प्रॉफिट होगा 100 माइनस 60, मींस कि जो आपने 10 पाउंड VAT पे किया है उसको अभी आप HMRC से क्लेम बैक नहीं कर सकते क्योंकि अभी तक आप VAT रजिस्टर्ड नहीं है। तो इस तरीके से आपका प्रॉफिट हो गया 40 पाउंड। अब हम चलते हैं नेक्स्ट Example पे। फॉर Example अब आपका बिजनेस जो है उसके 12 मंथ रोलिंग पीरियड के अंदर जो टर्नओवर है वो 85,000 से कम है, लेकिन अब आपने अपने बिजनेस को जो है वो VAT रजिस्टर्ड करवा लिया है। और अब सेम Example लेते हैं, आपने चेयर परचेज की 60 पाउंड की जिसके अंदर 50 पाउंड कॉस्ट है और 10 पाउंड VAT है, तो टोटल इनवॉइस हो गई 60 पाउंड की। अब आपने आगे चेयर सेल की और सेल आपने रखी 100 पाउंड। अब इसके अंदर जो सेल प्राइस है 100 पाउंड, उसके अंदर 20% VAT भी शामिल हो जाएगा और उस इनवॉइस की जो टोटल प्राइस होगी वो बन जाएगी 120 पाउंड। अब इस केस के अंदर आपने 20 पाउंड VAT जो है वो कलेक्ट किया है अपनी सेल्स के ऊपर और 10 पाउंड VAT जो है वो आपका इनपुट VAT है जो कि इनकर्ड हुआ है आपकी परचेजेस के ऊपर। अब इस 20 पाउंड में से 10 पाउंड निकल जाएंगे और ये बाकी के जो 10 पाउंड एक्स्ट्रा आपके हैं ये आपने HMRC को सबमिट करवा देने हैं। बाकी अब आपका जो प्रॉफिट होगा इस केस के अंदर वो आपका प्रॉफिट होगा सेल 100 माइनस कॉस्ट 50, तो ये 50 पाउंड्स आपका प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन यहां पर अब एक नुकसान की बात यह है कि जो आपका कस्टमर होगा जब वो आपसे परचेज करने के लिए आएगा तो उसको पहले केस के अंदर 100 पाउंड पे करना पड़ रहा था और इस केस के अंदर 120 पाउंड्स पे करना पड़ रहा है। तो हो सकता है वो ये चेयर किसी और जगह से जाके परचेज कर ले जहां पर उसको ये चेयर सस्ती मिले। तो इस केस के अंदर अगर आप VAT रजिस्टर्ड हैं तो आप एक और काम ये कर सकते हैं कि आप इसकी प्राइस जो है वो 100 ही रखें और इसी 100 प्राइस के अंदर जो है VAT शामिल कर लें। इस केस के अंदर जो आपकी सेल प्राइस होगी वो होगी 83.33 पाउंड और 16.67 पाउंड VAT हो जाएगा और जो टोटल इनवॉइस की वैल्यू होगी वो 100 पाउंड ही रहेगी और कस्टमर आपको 100 पाउंड ही पे करेगा। तो इस केस में आपका जो प्रॉफिट है वो रिड्यूस हो जाएगा, वो आपका 33.33 पाउंड रह जाएगा और जो आपको VAT पे करना पड़ेगा HMRC को वो 6.67 पाउंड जो है वो डिफरेंस VAT का पे करना पड़ेगा। अब ये डिपेंड करता है कि आपका बिजनेस जो है वो किस नेचर का है। जो आप सेल करते हैं, अगर तो आप छोटे कस्टमर्स को सेल करते हैं तब आपके लिए नेसेसरी नहीं है कि आप VAT रजिस्टर्ड हो जाएं, पहले ही आपके लिए नुकसानदेह है। लेकिन अगर आपका बिजनेस लार्ज स्केल के ऊपर है, आप लार्ज स्केल पे परचेज करते हैं और जो आपके कस्टमर्स हैं वो भी आपके लार्ज कस्टमर्स हैं जो कि ये प्रेफर करते हैं कि जिससे वो चीज़ परचेज करें वो VAT रजिस्टर्ड बिजनेस हो। तो इस केस में अगर आप अपने बिजनेस को VAT रजिस्टर्ड करवा लेते हैं तो आपके लिए फ़ायदा होगा। ये डिपेंड करता है डिफरेंट सिनेरियोज के ऊपर कि आपके बिजनेस का सिनेरियो जो है वो क्या है। अब हम एंड में बात करते हैं आपके Zero Rated vs Exempt के बारे में। सबसे पहले हम Zero Rated के बारे में डिस्कस करते हैं कि Zero Rated इनफैक्ट इसके ऊपर VAT जो है वो Zero Rated है, लेकिन स्टिल ये एक टैक्सेबल आइटम है। Let's suppose एक बिजनेस है जो कि पोल्ट्री फार्म और मीट का बिजनेस करता है। अब ये जितनी भी सेल्स करेगा इसकी तमाम की तमाम सेल्स के ऊपर जो VAT होगा वो VAT होगा ज़ीरो परसेंट, क्योंकि ये ज़ीरो परसेंट की कैटेगरी के अंदर आता है। Let's suppose उसने हंड्रेड थाउजेंड पाउंड्स की जो है वो सेल की है एक करंट ईयर के अंदर और उसके ऊपर VAT जो है वो ज़ीरो परसेंट है, तो सेल्स के ऊपर जो VAT हुआ वो हुआ ज़ीरो परसेंट और उस बिजनेस ने जो VAT परचेजेस की हैं वो हंड्रेड थाउजेंड पाउंड्स की की हैं और उसके ऊपर जो उसने इनपुट VAT पे किया है वो ट्वेंटी थाउजेंड पाउंड्स पे किया है। तो अब इस केस में इस बिजनेस की जो पोजीशन बनेगी वो ये बनेगी कि जो सेल्स VAT है जो कि उसने कलेक्ट किया है वो है ज़ीरो पाउंड्स, इनपुट VAT जो इनकर्ड हुआ है जो कि उसने परचेजेस के ऊपर पे किया है वो है ट्वेंटी थाउजेंड पाउंड्स और रिफंड VAT जो कि उसने अब HMRC से क्लेम करना है वो ट्वेंटी थाउजेंड पाउंड्स हो गया। तो ये तो आपका था कि अगर कोई भी बिजनेस Zero Rated सप्लाईज का बिजनेस कर रहा है तो उसका VAT जो है वो इस तरीके से कैलकुलेट होगा और वो बिजनेस जो है वो लायबल होंगे कि वो VAT रजिस्टर्ड हों। अब हम बात करते हैं Exempt के बारे में। फॉर एग्जांपल इंश्योरेंस का बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है जो टैक्सेबल नहीं है और ये VAT के स्कोप से बाहर है। अब कोई भी ऐसा बिजनेस जो कि इंश्योरेंस का है वो VAT रजिस्टर्ड नहीं हो सकता, मींस कि वो VAT कलेक्ट भी नहीं कर सकता और वो जो VAT पे करेगा वो VAT क्लेम भी नहीं कर सकता। जैसे हमने पिछली एग्जांपल के अंदर देखा कि Zero Rated सप्लाईज के अंदर जो सेल्स के ऊपर VAT था वो ज़ीरो परसेंट था, तो उसने HMRC को कोई भी VAT पे नहीं करना था, लेकिन जो उसने अपनी परचेजेस की थी और उसके ऊपर जो उसका इनपुट VAT इनकर्ड हुआ था, जो उसने VAT पे किया था सप्लायर्स को, वो VAT जो है उसने क्लेम बैक कर लिया HMRC से। लेकिन Exempt के अंदर जो हमारा ये इंश्योरेंस का केस है, इस केस के अंदर बिजनेस रजिस्टर हो ही नहीं सकता, तो वो VAT क्लेम भी नहीं कर सकता जो कि उसका इनकर्ड हुआ होगा किसी भी तरह की परचेजेस के ऊपर। तो ये Zero Rated और Exempt के अंदर जो है कुछ डिफरेंस था, होपफुली आपको पता चल गया होगा। अब हम नेक्स्ट सेल्स एंड इनवॉइसेस के सेक्शन को जो है वो डिस्कस करेंगे।